Welcome back guys to our YouTube channel Digital Tyari. मेरा नाम है चेतन पारिक। RS Aggarwal के इंग्लिश वाली बुक सॉल्व कर रहे हैं, उसी को कंटिन्यू करते हैं। Profit and Loss वाला चैप्टर चल रहा है, पार्ट नंबर 17 अपन शुरू करने जा रहे हैं। तो देखते हैं पहला सवाल क्या है इस वीडियो का। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, a shopkeeper sells an article at 12.5% loss. If he sells it for 92.50 rupees more, then he gains 6%. What is the cost price of that article? एक दुकानदार को 12.5% का लॉस होता है, लेकिन अगर वो अपने विक्रय मूल्य को 98.50 रुपीज बढ़ा देता है तो उसका जो लॉस है वो प्रॉफिट में चेंज हो जाएगा। कितने परसेंट प्रॉफिट के अंदर? 6% प्रॉफिट के अंदर चेंज हो जाएगा। तो उसकी कॉस्ट प्राइस कितनी है ये आपको फाइंड करनी है। तो ऐसे सवाल अपने लास्ट पार्ट में भी किए थे। 12.5% का जो लॉस है वो 6% के गेन में चेंज हो गया। 12.5% का जो लॉस है वो 6% के गेन के अंदर चेंज हो गया। गैप कितना है? देखो ये लॉस है और ये 6% प्रॉफिट है, दोनों के बीच में अगर गैप देखा जाए तो 18.5% का गैप है। कितना गैप है? 18.5% का गैप है। ये 18.5% जो है वो किसके इक्वल है? ये 18.5% इक्वल है 92.50 के इक्वल है। तो अगर 18.5% इसके इक्वल है तो 100% किसके इक्वल होंगे? यहाँ पे अपन कर देते हैं 100, eighty two into sorry eighteen into two thirty six और वन कितना होगा? थर्टी सेवन अपॉइंट टू लिख दो इसको सिंपल फ्रैक्शन में। थर्टी सेवन अपॉइंट टू से हंड्रेड कैसे आया होगा? तो into hundred upon thirty seven by two by two जो है वो यहाँ पे, मतलब मैंने दो सौ बटा सैंतीस से इसको गुणा किया। इस चीज़ को जब मैं दो सौ बटा सैंतीस से गुणा करूँगा तभी तो मुझे 100 मिलेगा। तो ये सेम चीज़ यहाँ पे कर लेते हैं, ninety two point five zero into two hundred upon thirty seven. ये पॉइंट हटेगा, यहाँ पे डबल जीरो आएंगे, ये डबल जीरो डबल जीरो कट गया, ठीक है। अब इनको कैंसिल आउट करते हैं। देखो इसको काटते हैं, काटने पर क्या मिल रहा है अपन देख लेते हैं इसको सॉल्व करके। पांच बार में अगर मैं इसको काटता हूँ, सैंतीस इंटू अगर मैं पाँच करता हूँ तो कितना मिल रहा है, या वन बाई वन काटते हैं, डायरेक्ट तो रहने देते हैं, वन बाई वन काटते हैं। पहले दो बार में काट देता हूँ। देखो दो बार में जब मैंने काटा तो सैंतीस और सैंतीस कितने हो गए यहाँ पे मेरे पास सेवेंटी फोर, सैंतीस और सैंतीस कितने हो गए सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर अगर यहाँ पे हो गए तो सोलह और दो, सोलह और दो अठारह आगे चले जाएंगे, सोलह और दो अठारह आगे चले जाएंगे। कितनी बार में कटेगा? पाँच बार में, पाँच बार में कटेगा, यानी कितना आ गया पच्चीस। और इंटू दो है यहाँ पे, इंटू दो करेंगे तो कितना हो जाएगा पचास, और पचास और एक ये जीरो जो था ही, तो पचास इंटू जीरो कितना हो गया पाँच सौ, यानी ऑप्शन ए पाँच सौ रुपये इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर होगा। क्लियर। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के, और सिंपल सा सवाल था ये। A dealer sold an article at a loss of two and a half percent. Had he sold it for hundred rupees more, he would have gained seven and a half percent. To gain twelve and a half percent, he should sell it for how much? एक दुकानदार जब किसी आर्टिकल को बेचता है तो उसको ढाई परसेंट का लॉस होता है, लेकिन अगर वो सौ रुपये ज़्यादा पर बेचता तो उसका ढाई परसेंट का लॉस साढ़े सात परसेंट के प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाता। तो ये कह रहा है साढ़े बारह परसेंट का प्रॉफिट कमाने के लिए उसको कितने में बेचना चाहिए? तो ढाई परसेंट का लॉस साढ़े सात परसेंट के प्रॉफिट में कन्वर्ट हो गया, तो गैप कितने का है? देखो इन दोनों के बीच में साढ़े ढाई परसेंट का तो लॉस और साढ़े सात परसेंट का प्रॉफिट, दोनों के बीच में गैप कितना है, तो दोनों को ऐड कर लो, कितना गैप है, दस परसेंट का गैप है। ये दस परसेंट का गैप क्यों आया, जब आपने सौ परसेंट बढ़ाया, सौ परसेंट बढ़ाया, ये दस परसेंट अगर सौ परसेंट की वजह से है, सौ रुपये की वजह से है, तो ये एक्चुअल में सौ परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, इसको अपन दस से गुणा कर लें कितना आ जाएगा, हज़ार रुपये। तो ये जो हज़ार रुपये है मेरे पास, ये हज़ार रुपये क्या हो जाएगी, हज़ार रुपये मेरी कॉस्ट प्राइस हो जाएगी। अब कॉस्ट प्राइस हज़ार रुपये है, साढ़े बारह परसेंट प्रॉफिट है, साढ़े बारह परसेंट प्रॉफिट अगर आपको चाहिए तो आप कितने में बेचोगे, तो ऑब्वियस सी बात है ग्यारह सौ पच्चीस रुपये में बेचोगे। हज़ार का साढ़े बारह परसेंट आप निकालोगे एक सौ पच्चीस आएगा, एक सौ पच्चीस रुपये प्रॉफिट अगर आपको चाहिए तो कितने में बेचना पड़ेगा आपको, ग्यारह सौ पच्चीस रुपये में। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। बहुत ही सिंपल सा सवाल था। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। A man sells a book at a profit of 20%. If he had bought it 20% less and sold it for 18 rupees less, he would have gained 25% profit. The cost price of that book is. एक दुकानदार एक वस्तु को या एक किताब को 20% के प्रॉफिट पर बेचता है, लेकिन अगर वो 20% कम पे खरीदता और 18 रुपए कम पर बेचता तो उसका जो प्रॉफिट है वो पच्चीस रुपए का, पच्चीस परसेंट का होता। तो ये कह रहा है कॉस्ट प्राइस कितनी है उस बुक की। तो वन बाई वन इसको शुरू करते हैं। देखो सीपी और यहाँ पे लिख लेते हैं एसपी, ठीक है। A man sells a book at a profit of 20%, 20% के प्रॉफिट पर बेचता है। 20% प्रॉफिट का मतलब क्या है, पाँच की जगह वो छः में बेचता है। पाँच की जगह वो कितने में बेचता है, पाँच में उसने खरीदा था, लेकिन वो बेचता कितने में, छः रुपये में बेचता है। ये कह रहा है कि अगर वो 20% कम पर खरीदता, ये जो सीपी है ये ओल्ड सीपी है, अगर न्यू सीपी कितनी कम है, वो 20% कम है, 20% को फ्रैक्शन में अपन क्या लिखते हैं, वन बाई फाइव, यानी पाँच की जगह एक कम, यानी कितने में, चार में खरीदता। ये कौन सी सीपी है, न्यू वाली। तो इसका रेशियो कितना आता पहले तो ये पाँच चार छः ही रहेगा रेशियो, तो ये पाँच चार छः ही रहेगा रेशियो, तो यानी पाँच की जगह अगर वो चार में खरीदता और अट्ठारह रुपये कम में बेचता तो उसको पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट होता। अब देखो पहले उसकी सीपी एसपी कितनी थी, छः थी, अट्ठारह रुपये कम। अब ये जो छः है वो तो रेशियो चल रहा है, छः से आप अठारह कैसे कम कर सकते हो, क्योंकि ये जारी सारी की सारी जो वैल्यू है वो रेशियो चल रहा है, और ये जो रुपए है वो अठारह रुपए के अंदर दे रखा है, तो अपन डायरेक्टली रुपए को यहाँ पे इंट्रोड्यूस करवा नहीं सकते। लेकिन अपन इस पच्चीस परसेंट को तो इंट्रोड्यूस करवा ही सकते हैं, क्योंकि अपन रेशियो के अंदर रेशियो आगे कंटिन्यू चलवा सकते हैं। तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, ये कह रहा है पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है किसके ऊपर, न्यू वाली सीपी के ऊपर। यानी पच्चीस परसेंट को आप क्या लिखते हो, एक बटा चार, चार की चीज पांच में जा रही है, अगर ये सीपी चार है तो एसपी कितनी होगी, पांच होगी। ये कौन सी वाली एसपी है, न्यू वाली, ठीक है। पुरानी एसपी अगर छः है तो नई एसपी कितनी है, पांच है। कितना कम है, एक कम है। एसपी कितनी कम है, एक। ये एक कब कम है, इस रेशियो के अकॉर्डिंग कम है, लेकिन एक्चुअल में कितनी कम है, अठारह कम है। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, एक यूनिट की वैल्यू अठारह है। एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, अठारह है। तो आपको सवाल में पूछा है कॉस्ट प्राइस कितनी है उस बुक की, तो एक्चुअल जो कॉस्ट प्राइस थी वो कितनी थी, पांच यूनिट थी। तो पांच यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, इसको अठारह से मल्टीप्लाई कर दोगे कितना मिल जाएगा, नाइन्टी मिल जाएगा। तो नाइन्टी रुपीज ऑप्शन डी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है। चलते हैं अगले सवाल की और अगला सवाल क्या है।
A book seller sells a book at a profit of ten percent. एक दुकानदार दस परसेंट के प्रॉफिट पर एक किताब को बेचता है। If he had bought it for four percent less, अगर वो चार परसेंट कम पर खरीदता और छः रुपये ज़्यादा पर बेचता, he would have gained eighteen three by four percentage profit. तो उसको अठारह सही तीन बटा चार परसेंट का प्रॉफिट होता। तो उस दुकान उस बुक की कॉस्ट प्राइस कितनी है ये आपको फाइंड करना है। देखो बिल्कुल सेम टाइप का सवाल है जो अभी अपन लास्ट वाला किया था। वापस से समझ लो अगर आपको वो सवाल समझ में नहीं आया कैसे करना है। दस परसेंट के प्रॉफिट पर वो नॉर्मली बेचता है, यानी दस की चीज़ वो ग्यारह में बेचता है, ठीक है। यह है सीपी ओल्ड वाली और यह है एसपी भी कैसी ओल्ड वाली। दस की चीज़ ग्यारह में वो बेचता है। लेकिन ये सवाल कह रहा है कि अगर उसकी कॉस्ट प्राइस चार परसेंट कम होती, अगर उसने चार परसेंट कम में खरीदा होता, चार परसेंट को फ्रैक्शन में अपन क्या लिखते हैं one upon twenty four sorry twenty five, यानी ट्वेंटी फाइव की जगह अगर उसने ट्वेंटी फोर में खरीदा होता, ये कौन सा है सीपी न्यू वाली है। पहले इन दोनों रेशियो को मर्ज कर लेते हैं क्योंकि अपन दो रेशियो को आसानी से मर्ज कर सकते हैं। तो दस और पचास के पच्चीस का एलसीएम कितना हो गया पचास, दस से पचास कैसा है पाँच गुणा करना पड़ता है, इसको पाँच गुणा कर लो पचपन, ये डबल किया अपन ने, इसको डबल कर लेंगे कितना हो जाएगा फोर्टी एट, ठीक है। यानी पचास की जगह अगर वो फोर्टी एट में खरीदता तो उसको छः रुपये का प्रॉफिट होता, या उसका जो विक्रय मूल्य सॉरी छः रुपये विक्रय मूल्य ज़्यादा पर बेचता तो उसका प्रॉफिट इतना हो जाता। अब विक्रय मूल्य कितना बढ़ा रहा है छः रुपया बढ़ा रहा है। अब डायरेक्टली इस विक्रय मूल्य को, इस सेलिंग प्राइस को मैं छः रुपये बढ़ा नहीं सकता क्योंकि ये जो पचपन है, पचास है और ये फोर्टी एट है, ये केवल एक रेशियो है, ये कोई एक्चुअल वैल्यू नहीं है। तो इसके अंदर डायरेक्टली अपन वैल्यू इंट्रोड्यूस नहीं करवा सकते, इस छः रुपये को डायरेक्टली अपन इंट्रोड्यूस यहाँ पे नहीं करवा सकते, लेकिन इस परसेंटेज को तो करवा ही सकते हैं, रेशियो के अंदर रेशियो अपन इंसर्ट कर ही सकते हैं। तो कितना प्रॉफिट हो रहा है अठारह सही तीन बटा चार, अठारह सही तीन बटा चार को अपन क्या लिखते हैं देखो सेवेंटी फाइव अपॉन चार सौ लिखते हैं। अठारह सही तीन बटा चार को सिंपल फ्रैक्शन में अपन देखें तो कितना होगा seventy four seventy four upon चार, परसेंटेज है वो परसेंटेज हटा और नीचे कितना आ गया डबल जीरो आ गए, तो यहाँ पे मैंने नीचे लिख दिया डबल जीरो। अब इसको सॉल्व करना है, देखो पच्चीस से काट दिया तीन बार में, पच्चीस से काट दिया सोलह बार में, यानी तीन बटा सोलह। इसकी वैल्यू कितनी होती है तीन बटा सोलह। तीन बटा सोलह का मतलब क्या है कि सोलह की जो चीज़ है उसके ऊपर तीन रुपये का प्रॉफिट हुआ और कितने में गई उन्नीस में गई, ठीक है। अब यहाँ से मैं इसको हटा रहा हूँ, ये जो है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है न्यू वाली एसपी को, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है न्यू वाली एसपी को। इसको आगे देख लेते हैं इस रेशियो को, यहाँ पे इनको मर्ज कर देते हैं। देखो फोर्टी एट और सिक्सटीन का रेशियो कितना आ रहा है फोर्टी एट, फोर्टी एट का फोर्टी एट तो फिफ्टी का फिफ्टी, यहाँ पे फिफ्टी फाइव का फिफ्टी फाइव, इसको आपने थ्री टाइम्स किया तो इसको भी थ्री टाइम्स कर लेंगे, कितना आ गया फिफ्टी सेवन। यहाँ तक आई बात समझ में। तो पचपन रुपए की एसपी को, पचपन यूनिट्स के एसपी को आपने सत्तावन यूनिट्स में कन्वर्ट कर दिया। कितने यूनिट्स इंक्रीज किया आपने दो यूनिट्स, लेकिन एक्चुअल में कितना इंक्रीज किया छः रुपये। क्वेश्चन के अंदर आपको दे रखा है कितना इंक्रीज किया है छः रुपये इंक्रीज किया है, यहाँ पे दे रखा है छः रुपये इंक्रीज किया है।
तो दो यूनिट की वैल्यू छः है तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, तीन होगी। आपको पूछा है उस बुक की एक्चुअल कॉस्ट प्राइस कितनी है, तो एक्चुअल कॉस्ट प्राइस कहाँ से शुरुआत किया था अपने पचास से, इसको तीन से गुणा करेंगे कितना मिल जाएगा, एक सौ पचास मिल जाएगा। तो उस बुक की एक्चुअल कॉस्ट प्राइस कितनी है, एक सौ पचास है। एक सौ पचास यानी कौन सा ऑप्शन है देख लेते हैं, एक सौ पचास यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है? आई होप ये वाला जो क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया, और ये बहुत ही ज़्यादा बार रिपीट हो चुका है ये सवाल SSC के एग्जाम्स के अंदर, तो आपको ध्यान रखना है इस, इस टाइप के सवाल आगे वाले एग्जाम्स के अंदर भी आ सकते हैं। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल क्या कह रहा है, a watch is sold at a profit of twenty percent, एक घड़ी को बीस परसेंट के प्रॉफिट पर बेचा गया। If both the cost price and selling price of the watch are decreased by hundred rupees the profit would be five percent more, the original cost price of the watch is. मतलब क्या है कि एक दुकानदार किसी घड़ी को बीस परसेंट के प्रॉफिट पर बेचता है, लेकिन वो अगर अपनी सीपी को भी सौ रुपये कम कर दे, अपनी एसपी को भी सौ रुपये कम कर दे, तो उसका जो प्रॉफिट है वो पाँच परसेंट बढ़ जाएगा। उसका जो भी प्रॉफिट था पहले बीस परसेंट था, अब पच्चीस परसेंट हो जाएगा, पाँच परसेंट बढ़ जाएगा। तो ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस कितनी थी उस वॉच की, ये आपको फाइंड करना है। देखो इस टाइप के सवाल को करने के दो तरीके हैं। एक तरीका तो जो भी अपन ने प्रीवियस वाले सवाल के अंदर किया था, इस तरीके से रेशियो बना के, लेकिन जब आप इसके अंदर रेशियो बनाने के लिए जाओगे तो कैसे सिचुएशन आपके सामने आ जाएगी, भाई बीस परसेंट का तो प्रॉफिट है, यानी पाँच की चीज़ कितने में जा रही है, छः में जा रही है। ये सीपी और ये एसपी, ये है ओल्ड सीपी, ये है ओल्ड एसपी। सौ रुपये सौ रुपये दोनों को कम कर दिया, इसको भी सौ रुपये कम कर दिया, इसको भी सौ रुपये कम कर दिया। अब डायरेक्टली सौ रुपये सौ रुपये यहाँ पे अपन इंसर्ट कर नहीं सकते क्योंकि ये पाँच से छः रेशियो है, सौ रुपये जो है वो वैल्यू है, तो यहाँ पे डायरेक्टली सौ तो अपन इंट्रोड्यूस कर नहीं सकते। रेशियो के अंदर रेशियो इंसर्ट कर सकते हैं, यानी पाँच परसेंट प्रॉफिट बढ़ गया, बीस परसेंट पहले होता था, अब प्रॉफिट कितना हो रहा है, पाँच परसेंट बढ़ गया, कितना पच्चीस परसेंट हो गया। पच्चीस परसेंट अगर प्रॉफिट हो गया है, इसका मतलब चार की चीज़ कितने में जा रही है, पाँच में जा रही है। चार की चीज़ कितने में जा रही है, पाँच में। ये क्या है अपनी सीपी न्यू वाली और ये है एसपी न्यू वाली। ये है सीपी और एसपी का रेशियो पुराने वाले, और ये है सीपी और एसपी का रेशियो नए वाले, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि पुराने वाले रेशियो और नए वाले रेशियो के बीच में कोई डायरेक्ट लिंक नहीं है। सौ रुपये वाला लिंक जरूर है, लेकिन वो रुपए के अंदर है, रेशियो के अंदर नहीं है। तो इसलिए यहाँ पे रेशियो वाला जो मेथड है यहाँ पे आप डायरेक्टली इस तरीके से अप्लाई कर नहीं सकते। तो फिर दूसरा तरीका आता है, इसको एक्स मान के करो कि भाई मान लो इसको पाँच एक्स मान लिया, इसको छः एक्स मान लिया, सौ रुपये इसको कम कर दिया तो सीपी कितनी हो गई पाँच सौ, पाँच एक्स माइनस सौ, एस पी कितनी हो गई छः एक्स माइनस सौ। तो ये और ये सीपी और एसपी, इसका प्रॉफिट का रेशियो कितना है, चार से पाँच है। ये रेशियो कितना है, चार से पाँच, नया वाला हो गया। अब ये पच्चीस परसेंट प्रॉफिट हो गया। अब इसको सॉल्व करेंगे, एक्स की वैल्यू निकालेंगे, फिर एक्स की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे। ये है एक्स वाला मेथड। दो मेथड आपको मैंने बता दिए, पहला वाला रेशियो वाला डायरेक्टली यहाँ पे अप्लाई नहीं हो सकता, दूसरा मेथड ये वाला, इसको आप सॉल्व करोगे, एक्स की वैल्यू निकालोगे, वैल्यू पुट करोगे, ये भी कहीं ना कहीं थोड़ा लंबा पड़ने वाला है। तो इस टाइप के सवाल को करने की एक शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूँ, आप इस शॉर्ट ट्रिक को ध्यान से समझ ले कैसे अप्लाई करना है। ट्रिक है तो इसका लॉजिक कुछ भी नहीं होगा, आपको सिर्फ ट्रिक समझना है और याद करके रखना है। तो कैसे करना है इस सवाल को देखो ध्यान से।
सबसे पहले तो उसको 20% का प्रॉफिट होता था, तो 20% प्रॉफिट का आप डायरेक्टली लिख लो 5 से 6। ओल्ड प्रॉफिट है तो ओल्ड प्रॉफिट यूं कहीं लिख लो। न्यू प्रॉफिट कितना हो गया, 25% हो गया, तो यानी 4 से 5। कैसे हुआ ये, सौ सौ रुपये आपने दोनों को कम कर दिया, सीपी को भी और एसपी को भी। तो जो चेंजेस आप कर रहे हो वो यहाँ पे नीचे लिख दो, सौ सौ रुपये आपने दोनों को कम कर दिया, ठीक है। सीपी और एसपी आपने दोनों को सौ सौ रुपये कम कर दिया, यहाँ तक क्लियर है। अब ये तो सीपी की बात चल रही है, ये बात किसकी चल रही है, एसपी की बात चल रही है। अब आप इसको सॉल्व करेंगे, सबसे पहले कैसे करोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, पाँच इंटू पाँच कितना हो जाएगा पच्चीस, और छः इंटू चार कितना हो जाएगा चौबीस। ये केवल ट्रिक है, इसका लॉजिक अगर आपको समझना है तो लॉजिक ट्रिक का कोई भी लॉजिक नहीं होता है। लॉजिक वाले तरीके से अगर आपको सवाल करना है तो फिर मैंने आपको एक्स वाला मेथड बता दिया, आप उसको फॉलो करें। फिलहाल ये ट्रिक है तो ये सबसे शॉर्ट रहती है, इसको कैसे यूज़ करना है, चार इंटू सौ करने पर कितना मिल जाएगा चार सौ, माइनस का क्योंकि कम कर रहे हैं, और ये कितना हो जाएगा पाँच इंटू सौ यानी पाँच सौ, किसका माइनस का। दोनों के बीच का डिफरेंस कितना एक यूनिट का, दोनों के बीच का डिफरेंस कितना सौ यूनिट का। माइनस चार सौ और माइनस सौ के बीच में डिफरेंस कितना है सौ यूनिट्स का डिफरेंस है। एक यूनिट की वैल्यू सौ के इक्वल है तो पाँच यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, ओल्ड सीपी शुरुआत अपन ने कहाँ से की थी, पाँच से की थी, तो पाँच इंटू सौ करने पर कितना मिल जाएगा पाँच सौ मिल जाएगा। यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है, सबसे सिंपल और सबसे शॉर्टेस्ट मेथड है। आप पहली बार देख रहे हो इसलिए आपको थोड़ा हो सकता है टिपिकल लगे ये मेथड, लेकिन आप जब इस मेथड को यूज़ करोगे दो चार बार तो आपको ये मेथड याद भी हो जाएगा और समझ में भी आ जाएगा कैसे लगाते हैं इसको। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल क्या है, An article is sold at a profit of 20%. If the cost price is increased by 10% and the selling price by rupees 26, uh, then the profit reduced by 5%. Determine the cost price. देखो ये कौन से टाइप का सवाल है, सेकंड लास्ट वाली जो टाइप अपन ने की थी उस टाइप का सवाल है। अभी जो लास्ट सवाल किया था उसके अंदर तो क्या था, सीपी और एसपी को दोनों को सौ सौ रुपए कम किए थे। इस बार सीपी को कम जरूर कर रहा है लेकिन परसेंट से कम कर रहा है, तो ये तो अपन डायरेक्टली इंट्रोड्यूस कर ही सकते हैं परसेंटेज को। सबसे पहले तो बीस परसेंट का प्रॉफिट है, यानी पाँच की चीज़ छः में गई, ये लिख दिया सीपी ओल्ड, ये लिख दिया एसपी ओल्ड। सीपी को चेंज कर दिया, दस परसेंट कम कर दिया, यानी दस की चीज़ कितनी कर दी, नौ कर दी। ये सीपी न्यू वाली है। इन दोनों रेशियोज को मर्ज करते हैं तो पाँच और दस का एलसीएम दस आ रहा है, ये दस तो ये नौ, ये डबल किया तो इसको डबल कर लोगे बारह। यहाँ तक क्लियर है। एसपी को छब्बीस रुपये कम कर दिया। अब एसपी को छब्बीस रुपये डायरेक्टली यहाँ पे छब्बीस अपन इंट्रोड्यूस कर नहीं सकते, लेकिन ये जो पाँच परसेंट है इसको तो इंट्रोड्यूस कर ही सकते हैं। तो प्रॉफिट कितना रिड्यूस हो गया, पाँच परसेंट से कम हो गया। पहले बीस परसेंट प्रॉफिट होता था, अब पंद्रह परसेंट का ही प्रॉफिट हो रहा है, पाँच परसेंट कम हो गया। पंद्रह परसेंट को कितना लिखते हैं अपन, पंद्रह परसेंट को लिखते हैं तीन बटा बीस, यानी बीस की चीज़ कितने में जा रही है, अब जा रही है बीस की चीज़ तेईस में। ये है अपनी एसपी न्यू वाली, ठीक है। इन रेशियोज को मर्ज कर देते हैं। देखो इन दोनों का जो एलसीएम है यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एक बार के लिए एक सौ अस्सी, बीस गुणा किया तो बीस गुणा कर लेते हैं दो सौ, बीस गुणा करने पर ये कितना आ जाएगा दो सौ चालीस। इसको अपन ने क्या किया, नौ से गुणा किया है, इसको नौ से गुणा कर लेते हैं, कितना मिलेगा तेईस इंटू नौ।
यहाँ पे सत्ताईस, यहाँ पे आ गया दो, अट्ठारह और दो कितने हो गए, अठारह और दो हो गए बीस, यानी दो सौ सात। क्लियर है? तो यहाँ पे कितना डिफरेंस आ रहा है, देखो यहाँ से अगर देखा जाए तो डिफरेंस आ रहा है तैंतीस का, लेकिन ये तैंतीस का नहीं है डिफरेंस, एक्चुअल में कितना है, ये छब्बीस है, यानी छब्बीस बटा तैंतीस करूंगा तो ये मुझे मिल गई एक यूनिट की वैल्यू। मुझे क्या चाहिए, डिटरमाइन द कॉस्ट प्राइस, दो सौ यूनिट्स की वैल्यू चाहिए, तो यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा इंटू टू हंड्रेड, तो ये आपको क्या मिल जाएगा, कॉस्ट प्राइस। अच्छा यहाँ पे पॉइंटों में वैल्यू आने वाली है, इसको अगर अपन सॉल्व करेंगे पॉइंटों में आएगा, पॉइंटों के अंदर कोई ऑप्शन है नहीं, तो हो सकता है कैलकुलेशन मिस्टेक, ये चेक कर लेते हैं। Then the percentage of profit reduces by five percent, यानी पहले अगर बीस परसेंट प्रॉफिट होता था तो अब पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट होगा। पंद्रह परसेंट को अपन क्या लिखते हैं, पंद्रह परसेंट को तीन बटा बीस ही लिखते हैं, यानी बीस से तेईस, बिल्कुल सही है। तो रेशियो एक बार वापस से चेक ही कर लेते हैं, पहले बीस परसेंट था तो पाँच से छः। अच्छा ये छोटी सी मिस्टेक अपन ने कर दी है, सीपी को दस परसेंट इंक्रीज किया है ना कि डिक्रीज किया है। मैंने यहाँ पे देखो क्या कर दिया, दस से नौ कर दिया, मुझे क्या करना चाहिए यहाँ पे दस से ग्यारह करना चाहिए, ठीक है। दस से ग्यारह करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे कितना मिलेगा, ग्यारह मिलेगा, ग्यारह मिलेगा तो फिर ये रेशियो पूरा का पूरा चेंज हो जाएगा। इसको सही कर देते हैं, देखो ध्यान से पढ़ना है सवाल को, क्या कह रहा है देखो, यहाँ पे कितना मिल जाएगा मुझे, दस था, ये तो डबल किया तो डबल कर दिया बारह, और इस ये दस है तो ये कितना हो गया ग्यारह का ग्यारह, यहाँ तक ठीक है। उसके बाद कितना हो रहा है, बीस की चीज़ तेईस में, वो यहाँ पे लिख देंगे अपन, बीस की चीज़ तेईस में, बीस परसेंट पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट था, ठीक है। अब इसको मर्ज करना है तो ग्यारह और बीस का एलसीएम कितना हो गया दो सौ बीस, इसको बीस गुणा किया तो बीस गुणा कर लेंगे दो सौ, इसको भी बीस गुणा कर लेंगे कितना आ जाएगा ये दो सौ चालीस। इसको आपने क्या किया ग्यारह से गुणा किया है तो इसको ग्यारह गुणा कर लेंगे कितना आएगा तैंतीस तीन, और ग्यारह दूना बाईस और तीन कितना हो गया पच्चीस, ठीक है। डिफरेंस कितना है तेरह का, लेकिन तेरह नहीं है, डिफरेंस कितना है एक्चुअल में छब्बीस का है, इंटू टू कर रखा है भाई। तेरह यूनिट्स की वैल्यू अगर छब्बीस है तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी दो है, तो आपको पूछा है कॉस्ट प्राइस कितनी है तो दो सौ इंटू दो कर दो कितना आ जाएगा चार सौ, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? छोटा सा मिस्टेक किया था, क्या किया था, डिक्रीज कर दिया था मैंने, लेकिन इंक्रीज करना है, बस इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना था। तो गाइज आई होप सारे के सारे सवाल आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गए हैं। अपकमिंग सवालों को अपन अपकमिंग पार्ट्स के अंदर सॉल्व करेंगे। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.